Hey guys, welcome to my channel. I hope you guys are well. तो आज हम करेंगे beta-hydrogen ट्रांसफ़र और जिसे हम बोल सकते हैं beta elimination रिएक्शंस। ओके, तो फर्स्टली आपको ये बात पता होनी चाहिए कि जो ये वाली रिएक्शंस होती हैं ना, ये बिल्कुल रिवर्स है एल्कीन इंसर्शन का। ठीक है, वहाँ पे क्या करते थे कि हम इंसर्ट करते थे, यहाँ पे क्या करना है कि हमें एलिमिनेट करवाना है। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम इसे। तो एक्चुअल में होगा क्या वो देखो, हम एक जनरल रिएक्शन करते हैं, उसी से आपको सब क्लियर हो जाएगा। सपोज करो ये है हमारे पास सेंट्रल में मेटल, ये, ये है लीगेंड्स, ठीक है, जो कि पार्टिसिपेट नहीं करती, एंड इन लीगेंड्स को हम क्या बोल देते हैं, स्पेक्टेटर लीगेंड्स। क्या बोलते हैं, स्पेक्टेटर लीगेंड्स बोलते हैं, which do not participate in the reaction. ठीक है जी, स्पेक्टेटर लीगेंड्स बोलते हैं जो कि पार्टिसिपेट नहीं करते। अब नेक्स्ट क्या है कि देखो ये लीगेंड्स जो पार्टिसिपेट नहीं कर रही, ये मेटल एंड सपोज करो कि इसके साथ कोई एल्काइल ग्रुप अटैच्ड है जिसके पास क्या है, बीटा एच। क्या है, बीटा एच। ओके, तो बात समझ में आई क्या हो रहा है कि देखो ये वाला carbon with respect to metal alpha, ये वाला कौन सा हुआ, बीटा। तो अब क्या होगा कि जो ये मेटल है ना, ये इंटरेक्ट करेगी इस बीटा एच के साथ। ठीक है, जो ये मेटल है इसके साथ इंटरेक्ट करेगी, तो जो ये वाली इंटरेक्शंस होती हैं ना, इन्हें क्या बोलते हैं हम, एगोस्टिक इंटरेक्शन। क्या बोलते हैं, एगोस्टिक इंटरेक्शंस बोलते हैं। ओके, तो बात समझ में आ रही है ना कि जो ये मेटल है ये इस एच के साथ इंटरेक्ट करेंगी एंड जो ये इंटरेक्शंस होती हैं ना, इन्हें क्या बोलते हैं हम, एगोस्टिक इंटरेक्शंस बोलते हैं। ठीक है जी, तो जो ये एगोस्टिक इंटरेक्शंस है ना, ये तभी होंगी जब मेटल एंड जो ये एच जिसका ट्रांसफ़र होगा ये दोनों सेम प्लेन में होंगी। ठीक है, क्या होंगी, सेम प्लेन में। तो यहाँ पे अब आप एक कंडीशन नोट करो, सिन पेरीप्लेनैरिटी, कि जो ये वाली रिएक्शंस होती हैं ना, इनके लिए एक फर्स्ट कंडीशन क्या है, सिन पेरीप्लेनैरिटी, कि दोनों जो मेटल है एंड जो एच जिसका ट्रांसफ़र हो रहा है ना, दोनों क्या होनी चाहिए, एक ही प्लेन में होनी चाहिए, तभी ये इंटरेक्शंस पॉसिबल है। अगर ये यहाँ पे ट्रांसपोजिशन पे चला गया तो ये इंटरेक्शन पॉसिबल नहीं होंगी एंड वो रिएक्शन है वो प्रोसीड नहीं करेगी। ओके, तो देखो फर्स्टली ये चीज़ भी डन कि क्या होगा कि सिन प्लेनैरिटी होनी चाहिए, पेरीप्लेनैरिटी। ओके, तो फिर क्या होगा, बस क्या करो, कि जो ये वाला हाइड्रोजन है ये मेटल पे ट्रांसफ़र हो जाएगा, ये वाला बॉन्ड इधर ट्रांसफ़र हुआ। तो अब आप नोट करो क्या बना हमारे पास, यहाँ पे H अटैच हुआ, फिर उसके बाद ये एल्कीन, ठीक है। तो ये बना हमारा हाइड्रोजन ट्रांसफ़र के बाद प्रोडक्ट। ओके जी, तो ये सिंपल चीज़ होती है beta-hydrogen ट्रांसफ़र कि हमें क्या करना है कि जो हाइड्रोजन बीटा पोजीशन पे अटैच्ड है उसे ट्रांसफ़र करवाना है मेटल के पास, एंड जो मेटल का बॉन्ड है वो इस बॉन्ड पे मूव करेगा एंड हमारे पास क्या आएगी, एल्कीन। ओके जी, तो देखो फर्स्ट कंडीशन तो मैंने आपको ये बताई कि क्या होनी चाहिए, सिन पेरीप्लेनैरिटी, कि जो मेटल एंड हाइड्रोजन है they should be in same plane, ठीक है, वो सेम प्लेन में होने चाहिए। अब सेकंड क्या है, देखो यहाँ पे क्या हो रहा है कि ये हाइड्रोजन है ये ट्रांसफ़र हो रहा है इस मेटल के पास, यही चीज़ हो रही है ना। तो क्या होना चाहिए कि जो ये मेटल है ना इसके पास एक वेकेंट ऑर्बिटल होना चाहिए, सो that जो इनकमिंग एच है वो उसको एक्सेप्ट कर पाए, ठीक है। क्या होना चाहिए, एक वेकेंट ऑर्बिटल होना चाहिए मेटल के पास, सो that कि जो ये इनकमिंग एच है ना उसको मेटल बहुत ईजिली एक्सेप्ट कर पाए। तो सेकेंड कंडीशन क्या आप लिखोगे कि जो मेटल है that should have vacant orbitals, ठीक है जी। जो मेटल है उसके पास क्या कि वेकेंट ऑर्बिटल्स हैं वो होने चाहिए रिएक्शन को प्रोसीड करवाने के लिए। ओके, ये भी पॉइंट हो गया। अब आप एक और पॉइंट देखो कि यहाँ पे जो ये वाला ग्रुप था वो सिग्मा बॉन्ड के थ्रू अटैच्ड था, ठीक है ना। क्या था, सिग्मा बॉन्ड के थ्रू अटैच था। अब हम यहाँ पे मूव किए, ये प्रोडक्ट आया हमारे पास, तो यहाँ पे तो क्या है, एक पाई बॉन्डेड लिगेंड बन गई हमारे पास, जो कि पाई बॉन्ड के थ्रू कनेक्ट हो रही है मेटल के साथ, ठीक है। अब आप ध्यान से देखो कि ये वाला जो सिग्मा बॉन्ड था, ठीक है, ये वाला सिग्मा बॉन्ड था वो यहाँ पे ट्रांसफ़र हुआ और ये हमारे पास क्या बनी, एल्कीन, ठीक है। मतलब एक जो सिग्मा का बॉन्ड है वो तो ब्रेक हो रहा है, तो उसको कंपनसेट करने के लिए एक सिग्मा का बॉन्ड तो यहाँ पे बन गया ना। देखो इनिशियली तो ये वाला बॉन्ड नहीं था, बट लेकिन ये बाद में बना जब एच ट्रांसफ़र हुआ, है ना। तो एच ट्रांसफ़र होने के बाद ये वाला सिग्मा बॉन्ड बन गया, मतलब इस सिग्मा बॉन्ड को इसने कंपनसेट कर दिया, तो ये चीज़ है वो एडिशनल आ गई हमारे पास, ठीक है। जो ये वाली चीज़ थी ये हमारे पास एडिशनल चीज़ आई, दैट मीन्स कि अगर हम इन दोनों को कंपेयर करें तो एल्कीन है वो कितने इलेक्ट्रॉन डोनेट करती है, वो टू इलेक्ट्रॉन के साथ पार्टिसिपेट करती है, ठीक है, टू इलेक्ट्रॉन्स के साथ पार्टिसिपेट कर दिया। दैट मीन्स कि देखो ये सिग्मा बॉन्ड तो इसने कंपनसेट कर दिया, ठीक है, यहाँ पे लॉस हुआ, यहाँ पे बन गया ये वाला बॉन्ड, तो एडिशनल हमारे पास दो जो इलेक्ट्रॉन्स हैं वो और आ गए because of this alkene formation, ठीक है, एल्कीन फॉर्म हुई तो हम कह सकते हैं कि जो इलेक्ट्रॉन काउंट है वो दो यूनिट्स के साथ इंक्रीज हो रहा है। बात समझ में आई ना आपको कि ये वाला बॉन्ड तो इसने कंपनसेट कर दिया, ये एडिशनल एल्कीन हमारे पास बनी जो कि टू इलेक्ट्रॉन कंट्रीब्यूट करती है बॉन्डिंग में, हमें पता है ये दो इलेक्ट्रॉन कंट्रीब्यूट करती है, तो दो जो इलेक्ट्रॉन काउंट है वो इंक्रीज हुआ, ठीक है। तो अब आप नोट करोगे यहाँ पे पॉइंट कि जो इलेक्ट्रॉन काउंट है that increases by two unit, ठीक है, जो इलेक्ट्रॉन काउंट है वो इंक्रीज हो रहा है बाय टू यूनिट्स। अब यहाँ पे एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है, वो ये कि हमारा जो इनिशियल कॉम्प्लेक्स है जहाँ पे हम ये हाइड्रोजन ट्रांसफ़र करवाएंगे वो सिक्सटीन इलेक्ट्रॉन होना चाहिए, ठीक है, सिक्सटीन इलेक्ट्रॉन होना चाहिए, क्योंकि हमें पता है कि आफ्टर द ट्रांसफ़र हमारे पास क्या बनेगी, एटीन इलेक्ट्रॉन स्पीशीज़ बनेगी, तो वो तो स्टेबल है, ठीक है। तो यहाँ पे एक पॉइंट ये भी है कि जो मेटल है वो इनिशियली सिक्सटीन इलेक्ट्रॉन काउंट में होनी चाहिए, क्योंकि हमें पता है कि जब हम, अ, ट्रांसफ़र करवाएंगे देन हमारे पास क्या है कि एटीन इलेक्ट्रॉन बनेगी स्पीशीज़, ठीक है। अगर सपोज एटीन इलेक्ट्रॉन है इनिशियली मेटल, तो क्या होगा कि आफ्टर ट्रांसफ़र वो ट्वेंटी इलेक्ट्रॉन बन जाएगी। क्या ये पॉसिबल है? नहीं, ये नहीं पॉसिबल है। तो क्या होगा कि फर्स्टली अगर एटीन इलेक्ट्रॉन है तो हम उसमें डिसोसिएशन करवाएंगे, एक लीगेंड है वो रिमूव करवाएंगे, देन उसमें क्या होगा जो ये बीटा एच ट्रांसफ़र होगा, फिर वो एटीन इलेक्ट्रॉन स्पीशीज़ है वो फॉर्म होगी, ठीक है जी, ये चीज़ होती है। अब आपको बात समझ में आ रही है ना कि मैं क्या बोल रही हूँ कि पहले ज-, अगर एटीन इलेक्ट्रॉन इन केस हमारे पास स्पीशीज़ है तो फर्स्टली उस केस में क्या होगा कि हमारे पास जो सिक्सटीन इलेक्ट्रॉन स्पीशीज़ है वो बनेगी आफ्टर डिसोसिएशन, देन क्या होगा कि बीटा हाइड्राइड ट्रांसफ़र होगा एंड हमारे पास जो एटीन इलेक्ट्रॉन स्पीशीज़ है वो फॉर्म होगी। ओके, तो आई होप ये चीज़ें आपको समझ में आ रही हैं, नोट डाउन कर लो इन्हें। फिर उसके बाद हम एक और चीज़ देखते हैं कि डिकम्पोजिशन भी होती है। हमारे पास क्या है कि alkene as a side product remove हो जाता है। हम कंसिडर करते हैं एक एग्जांपल, अब सपोज करो हैफनियम, यहाँ पे एक सी पी रिंग अटैच्ड है, साइक्लोपेंटाडाइनाइल वाली रिंग, और यहाँ पे एक लीगेंड है जिसके पास क्या है कि बीटा एच है। ओके, यहाँ पे सी एच थ्री लगा दिया, तो ये अल्फ़ा पोजीशन, ये बीटा पोजीशन, ये हमारा हाइड्रोजन, ये हुई इसमें इंटरेक्शन। तो ये जो एच है यहाँ पे ट्रांसफ़र होगा, ये डबल बॉन्ड बन जाएगा यहाँ पे, और क्या हमारे पास प्रोडक्ट आएगा, यहाँ पे एच और यहाँ पे सी एच थ्री, ठीक है, प्लस एल्कीन है वो as a side product remove हो गए। ओके, तो अब देखो इसमें क्या हुआ कि हम इनिशियली जो मेटल की ऑक्सीडेशन स्टेट चेक करें तो वो कितनी होगी, ये सी पी रिंग है, इस पे फॉर्मल चार्ज माइनस वन, इस पे भी माइनस वन है, ठीक है, एल्काइल ग्रुप पे भी माइनस वन चार्ज होता है, ये भी एल्काइल, इस पे भी माइनस वन, तो ओवरऑल कितना आया हमारे पास, प्लस फोर ऑक्सीडेशन स्टेट आई मेटल की, ठीक है। अब हम प्रोडक्ट चेक करें तो प्रोडक्ट देखो इनका same minus one minus one, इसका भी सेम, हाइड्राइड का भी माइनस वन होता है, तो कितना आया इस पे फॉर्मल चार्ज, प्लस फोर, ठीक है। यहाँ पे भी क्या है कि जो मेटल प्लस फोर में है, यहाँ पे भी प्लस फोर में है, तो हम देख सकते हैं कि no change in the oxidation state, कोई चेंज नहीं आता ऑक्सीडेशन स्टेट में। तो एक पॉइंट ये नोट करो कि no change in oxidation state, कोई चेंज नहीं आएगा, ठीक है, no change in oxidation state, oxidation state में कोई चेंज नहीं आएगा, बल्कि हमारे पास क्या है कि जो एक एल्कीन है वो एज अ साइड प्रोडक्ट वो रिमूव हो रही है, ठीक है जी। तो ये चीज़ थी। तो आपको ना इसकी कंडीशंस हैं बेसिकली वो पता होनी चाहिए कि एक्चुअल में कंडीशंस क्या हैं इसकी। अब देखो सबसे बेसिक कंडीशन क्या है कि सपोज़ हमारे पास कंपाउंड है, अगर उसमें बीटा एच है तभी तो ये ट्रांसफ़र होगा, तभी तो ये एल्कीन है वो रिमूव होगी। अगर बीटा एच ही नहीं है तो उस केस में रिएक्शन है वो नहीं होगी, ठीक है। तो फर्स्ट कंडीशन आप ये भी नोट कर सकते हो कि बीटा एच है वो हमारे पास होना चाहिए। एंड क्या होता है कि जो बीटा एच कंटेनिंग कंपाउंड होते हैं ना वो जनरली अनस्टेबल होते हैं, तो जब वो उसका ट्रांसफ़र हो जाता है देन उनमें क्या आ जाती है, स्टेबिलिटी आ जाती है। ओके, तो आप ये नोट करो। अब आप सपोज़ करो कि हमने ना ये वाले कंपाउंड कंसीडर किए जिसमें कोई भी नहीं है बीटा एच, हमने ये वाला टंगस्टन का ले लिया, ठीक है, टाइटेनियम का ये। तो अब देखो कि यहाँ पे तो सारे इसकी ज्योमेट्री टेट्राहेड्रल, सॉरी ऑक्टाहेड्रल है ना, जो ये वाला है इसकी ज्योमेट्री, तो आप नोट करो एक सी एच थ्री यहाँ पे है, एक सी एच थ्री यहाँ पे, ठीक है, कुछ ऐसी ज्योमेट्री होगी C H three, C H three, C H three. तो किसी के पास भी बीटा एच नहीं है, बीटा एच नहीं है तो बीटा एलिमिनेशन रिएक्शंस नहीं होंगी, है ना। दैट मीन्स कि जो ये वाले कंपाउंड हैं ये दोनों स्टेबल हैं। क्या है? स्टेबल। इनमें क्या है कि जो बीटा एलिमिनेशन है वो नहीं होगी। देखो ये टेट्राहेड्रल है, आप इसमें भी देखो, इसमें भी क्या है कि बीटा एच नहीं है, नो एलिमिनेशन। दैट मीन्स कि जो ये वाले कंपाउंड्स हैं वो स्टेबल होंगे। ओके जी, अब आप नेक्स्ट पॉइंट और देखो कि सपोज हमारे पास कोई ब्रिजिंग वाला कंपाउंड है, ब्रिज वाला, ठीक है। ये सपोज मैंने एक कंपाउंड कंसीडर किया, यहाँ पे अटैच्ड है हमारी मेटल, यहाँ पे लिगेंड्स अटैच्ड है, ये इसके विद रिस्पेक्ट अल्फ़ा पोजीशन, ये बीटा पोजीशन, यहाँ पे एच प्रेजेंट है। तो क्या होगा कि, अ, ये वाला एच है इसके पास ट्रांसफ़र होगा, ये यहाँ पे, तो हमारे पास प्रोडक्ट क्या आएगा, ये वाला। क्या ये स्टेबल है? नहीं, नॉट स्टेबल स्पीशीज़। क्यों? क्योंकि हमने एक रूल पढ़ा है, ब्रिट्स रूल, उसके अकॉर्डिंग क्या होता है कि जो ये ब्रिज हेड वाली पोजीशंस है ना, उन पे डबल बॉन्ड स्टेबल नहीं होता, वो एनर्जेटिकली फेवरेबल नहीं होता, तो ये चीज़ है वो नहीं होगी। ठीक है, ब्रिज हेड वाली पोजीशन पे डबल बॉन्ड है वो स्टेबल नहीं होता, तो जो ये वाली चीज़ है ये पॉसिबल नहीं होगी। ओके जी, तो ये वाला पॉइंट भी हो गया। अब अब नेक्स्ट मैं आपको एक पॉइंट बताती हूँ कि हमने एक लेक्चर में ना दो चीज़ें पढ़ी थी कि हमारे पास दो टाइप के मॉलिक्यूल होते हैं, एक होते हैं कोऑर्डिनेटिवली सैचुरेटेड, एक होते हैं कोऑर्डिनेटिवली अनसैचुरेटेड। सैचुरेटेड वाले कौन से होते हैं? सपोज़ ये मेटल है, ठीक है, यहाँ पे हमारी जो लिगेंड्स अटैच्ड है, ये क्या है हमारे पास कोऑर्डिनेटिवली सैचुरेटेड। क्या है ये वाला सैचुरेटेड। अब एक और मैं बनाऊं लिगेंड, लिगेंड, ये हमारे पास क्या है कोऑर्डिनेटिवली अनसैचुरेटेड। ठीक है, तो अब आप खुद देखो कि जो ये वाला केस है, यहाँ पे एक ये वाली वेकेंट साइट अवेलेबल है और यहाँ पे एक ये वाली साइट अवेलेबल है, तो यहाँ पे दो साइट्स अवेलेबल हैं। और अगर आप ये वाला देखो तो इस केस में क्या है कि ये भी ऑक्यूपाइड है, ये भी ऑक्यूपाइड है, है ना। तो ये वाला केस है, इसमें कोई भी मेटल पे वेकेंट ऑर्बिटल है वो नहीं प्रेजेंट, नहीं प्रेजेंट। तो इसकी वजह से क्या होगा कि जो हाइड्रोजन है, ठीक है, आफ्टर ट्रांसफ़र वो कहाँ पे जाएगा, कहीं पे उसे जगह ही नहीं मिल रही जाने के लिए, सारी साइट्स तो ऑक्यूपाइड हैं। तो जो ये वाला केस है इसमें जो रिएक्शन है वो प्रोसीड नहीं करेगी एंड जो ये वाले कंपाउंड्स हैं वो स्टेबल होंगे।
ठीक है, इनमें रिएक्शन नहीं होगी, वो स्टेबल होंगे। और इनमें क्या है कि एक ऑर्बिटल यहाँ पे प्रेजेंट है, एक यहाँ पे प्रेजेंट है, जिसकी वजह से क्या होगा कि जो एच आ रहा है ना आफ्टर ट्रांसफ़र, वो ये दोनों साइड्स ऑक्यूपाई कर लेगा। ठीक है, साइड्स ऑक्यूपाई कर लेगा मतलब उसे जगह मिल रही है अपनी आ, अपनी मतलब अपनी प्लेसमेंट के लिए जगह मिल रही है। दैट मीन्स कि अब इस केस में क्या होगा कि जो रिएक्शन है वो फास्टर होगी। ओके जी, तो ये कुछ पॉइंट थे बीटा हाइड्राइड ट्रांसफ़र के लिए या फिर एलिमिनेशन रिएक्शन के लिए, तो आपको ये पॉइंट हैं वो याद रखने हैं। ठीक है जी, तो आई होप ये वाली वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। Thanks for watching.